नमस्कार दोस्तों दोस्तों मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं akkis talk. दोस्तों आज हम बात करेंगे Indian Railway के बारे में। Indian Railway वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट रेल नेटवर्क है, जहां पर Indian Railway के पास टोटल पच्चीस सौ तिरानवे ट्रेन है। दोस्तों Indian Railway दुनिया के सबसे लार्जेस्ट ट्रेन नेटवर्क होने के साथ साथ सबसे लार्जेस्ट एम्प्लॉयर भी है। यहाँ पे बहुत सारे एम्प्लॉय काम करते हैं। दोस्तों हर रोज़ लगभग दो करोड़ चालीस लाख लोग Indian Railway में ट्रेवल करते हैं। इसके बावजूद भी Indian Railway घाटे में क्यों चल रही है, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। दोस्तों railway Indian Railway हमेशा दो तरीके से चलती है। पहली एक मालगाड़ी, दूसरी पैसेंजर ट्रेन। दोस्तों मालगाड़ी हमेशा से ही प्रॉफिट में रही है, जबकि पैसेंजर ट्रेन हमेशा से ही लॉस मेकिंग रही है। दोस्तों Indian Railway के डाटा 2019 के अनुसार मालगाड़ी ने 2800 करोड़ का प्रॉफिट दिया है, वहीं पैसेंजर गाड़ी ने 400 करोड़ का लॉस भी दिया है। दोस्तों Indian Railway शुरू से ही कम्प्लीटली Indian गवर्नमेंट के अंदर में रही है, क्योंकि गवर्नमेंट ने हमेशा से ही कोशिश की है कि Indian Railway को इंडिया के हर एक कोने तक पहुंचाया जाए और गरीब से गरीब और अमीर से अमीर लोगों के लिए भी ये ट्रेन अफोर्डेबल बनाया जाए। इसलिए दोस्तों Indian Railway हमेशा पैसेंजर्स को कैरी करने के लिए ये अपने ऑपरेटिंग कॉस्ट का आधा चार्ज करती है। जहां पर Indian Railway हर 10 किलोमीटर पर एक पैसेंजर पर तिहत्तर पैसा खर्च करती है, तो वहीं उससे छत्तीस पैसा सिर्फ अर्न करती है। तो इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर भी Indian Railway के लॉस मेकिंग होने का सबसे बहुत ही बड़ा कारण है, क्योंकि दोस्तों नाइनटीन सेंचुरी में जब इंडिया के पास जब से Indian Railway की शुरुआत हुई है, उसके बाद से ही जितनी railway ट्रैक्स और जितने railway ब्रिजेस बनाए गए थे उनको मॉडर्नाइज करने में Indian Railways पूरी तरह से असफल रही है। Indian Railway अभी भी कॉलोनियल इंफ्रास्ट्रक्चर पर ही चल रही है। दोस्तों 2001 से 2002, 2001, 2002 से 2015, 2016 इन दो इन 15 सालों में Indian Railway ने पैसेंजर ट्रेन की संख्या में छप्पन परसेंट का इंक्रीमेंट, जबकि मालगाड़ी ट्रेन की संख्या में उनसठ परसेंट तक की बढ़ोतरी की है। बट दोस्तों अब ट्रेन तो ट्रेन है, ट्रेन किस पे चलेगी? ट्रैक पे। ट्रैक का इंक्रीमेंट कितना हुआ? ट्रैक का इंक्रीमेंट हुआ है सिर्फ सिर्फ बारह परसेंट। दोस्तों बारह परसेंट ट्रेन का इंक्रीमेंट हुआ, जबकि इंडियन ट्रेन की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जिसके कारण Indian Railway में जिसके कारण ट्रेन के लेट होना, ट्रैफिक कंजेशन बहुत ही बड़ा कारण बना है। ट्रैफिक कंजेशन होने के कारण ट्रेन को जल्दी रूट नहीं मिलती है और ट्रैफिक क्लियरेंस नहीं मिलती है, जिसके कारण ट्रेन हमेशा लेट होती है और उसमें लेट होने की वजह से उस वो लॉस मेकिंग बन जाती है और पैसेंजर्स को भी इसमें तकलीफ़ होती है। दोस्तों पुराने ब्रिजेस जो कि नाइनटीन ट्वेंटी के पहले से बनाए गए हैं, उनमें तीन सौ उनतालीस इंपॉर्टेंट, चालीस सौ दस मेजर, इक्यावन हज़ार छः सौ उनतीस ब्रिजेस साल 1920 के पहले के बनी हुई है, जिसके कारण कई एक्सीडेंट देखने को मिलते रहते हैं। दोस्तों एक्सीडेंट होने के बाद जो पैसेंजर्स होते हैं उनके ऊपर भी Indian Railway अच्छा खासा पैसा खर्च करती है, क्योंकि समय के साथ साथ हमेशा उसमें इंक्रीमेंट करना पड़ता है। जो पैसा पहले चार लाख था, अब वो पैसा बढ़ के आठ लाख हो गया है। ये हर्जाने के रूप में इंडि-, Indian Railway पैसेंजर्स के घर वालों को देती है जिनकी डेथ हो जाती है या जो इंजर्ड हो जाते हैं। ये कुछ नेच-, नेचुरल कारण हैं जिनके कारण Indian Railway हमेशा घाटे में रही है। बट दोस्तों कुछ मैन, मैन मेड भी कारण हैं, जैसे Protesters. दोस्तों देश एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जहाँ पे हमेशा किसी न किसी बात पर प्रोटेस्ट तो होता रहता है। अभी हाल ही में हुई अग्निपथ स्कीम के खिलाफ प्रोटेस्ट किसी से नहीं छुपी है, जिसने बहुत सारे इंडियन कोचेस को आग लगा दी थी। दोस्तों, बिहार, वेस्ट बंगाल और बहुत सारे राज्यों में Protesters उग्र हो गए थे और उन्होंने बहुत सारे इंडिया, बहुत सारे Railway कोचेस को आग लगा दी थी, क्योंकि प्रोटेस्टर का सीधा निशाना होता है या तो बसेस या तो ट्रेन्स। तो इसको पाके वो हमेशा से इसको क्षति पहुंचाई जाती है, जिसके कारण ये हमेशा से गवर्नमेंट के ऊपर एक बर्डन ही बनाती है। दोस्तों, इस बार के हुए अग्निपथ स्कीम में में जो लॉसेस हुए थे इंडियन गवर्नमेंट, वो कम से कम एक हज़ार करोड़ के ऊपर के थे, क्योंकि indian railway को एक बारह डब्बे की कोच बनाने में, में चालीस करोड़ तक का खर्चा आता है। वहीं दोस्तों, indian railway अगर चौबीस कोचेस की ट्रेन बनाती है तो उसे सत्तर करोड़ से ऊपर का खर्चा आता है। दिन ब दिन ये प्राइजेस लगातार बढ़ते ही जा रही हैं। इसलिए मैं प्रोटेस्टर और बाकी लोगों से भी अनुरोध करूंगा कि वो indian railway को क्षति ना पहुंचाए, क्योंकि इससे देश की प्रगति भी पर भी असर पड़ता है। दोस्तों, एक हो गया नेचुरल कारण जिस पे हमने बात की, क्योंकि जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया गया है उसके कारण जो लॉस होते हैं। उसके बाद मैन मेड, जो इंसान, जो प्रोटेस्टर ने खुद जानबूझ के ट्रेन को क्षति पहुंचाया है। उसके बाद आता है दोस्तों करप्शन। करप्शन किसी से नहीं छुपा है दोस्तों, करप्शन हर जगह होता है, बट indian railway में करप्शन भी एक बहुत ही बड़ा मुद्दा रहा है। दोस्तों, ई श्रीधरन को कौन नहीं जानता। दोस्तों, मेट्रो मैन के नाम से प्रसिद्ध ई श्रीधरन ने अपने एक अपने एक रिपोर्ट में बताया था कि indian railway अपना सामान यानी कि अपने इक्विपमेंट खरीदती है, जिसमें दस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का अमाउंट करप्शन की भेंट चढ़ जाता है। उन्होंने इस करप्शन को रोकने के लिए एक सुझाव दिया था। उन्होंने कहा था कि indian railway को डिसेंट्रलाइज कर देना चाहिए, जिससे ये दस हज़ार करोड़ इंडियन indian railway के पास आसानी से बच सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं ऐसे कुछ रिफॉर्म्स, ऐसे कुछ बदलाव के बारे में जो इंडियन गवर्नमेंट, जो इंडियन गवर्नमेंट और Indian Railways लगातार कर रही हैं, जिसके कारण ट्रेन को प्रॉफिट मेकिंग बनाया जा सके। दोस्तों, इसमें सबसे बड़ा कदम indian railway ने लिया है कि दो हज़ार तीस तक indian railway को पूरी तरह से बदल देना है। इसके लिए उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है नेशनल रेल प्लान यानी कि एनआरपी, जिसका उद्देश्य है कि ट्रेनों की संख्या में लगातार इंक्रीमेंट करना, ट्रैक्स और प्लेटफॉर्म की संख्या में भी इंक्रीमेंट करना, जिससे आने वाले फ्यूचर डिमांड को फुलफिल किया जा सके। दोस्तों, एनआरपी ने बताया था कि उन्होंने मालगाड़ी की संख्या को सत्ताईस परसेंट बढ़ाकर पैंतालीस परसेंट कर दिया जाएगा और उसकी स्पीड को बाईस किलोमीटर पर आवर से बढ़ाकर पचास किलोमीटर पर आवर तक कर दिया जाएगा। दोस्तों, इंडियन गवर्नमेंट ने Privatisation को मोस्ट इंपॉर्टेंट वे के रूप में रिकॉग्नाइज किया है। हालांकि Railway मिनिस्टर ने कहा है कि indian railway को पूरी तरह से प्राइवेटाइज नहीं किया जाएगा, बस कुछ सेक्टर्स को, सेक्टर्स को प्राइवेटाइज किया जाएगा और प्राइवेट सेक्टर्स के लिए ये मार्केट ओपन अप किया जाएगा। दोस्तों, इसके कुछ, कुछ एग्जांपल सेट हो चुके हैं, जैसे तेजस ट्रेन। तेजस ट्रेन दोस्तों जो इस टाइम इलाहाबाद से दिल्ली और दिल्ली से इलाहाबाद तक के लिए चलती है। Railway के एक डाटा के अनुसार तेजस ट्रेन ने सत्तर करोड़ का प्रॉफिट अर्न करके दिया है। इसी तरह दोस्तों चार तेजस ट्रेन हमारे देश में चल रही है। तो दोस्तों इस प्राइवेट सेक्टर की सक्सेस के बाद गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया था कि दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस तक कम से कम बारह ट्रेन, बारह प्राइवेट ट्रेनें और ये संख्या दो हज़ार सत्ताईस तक बढ़ाकर एक सौ तक कर दी जाए। और बहुत सारे एक्सपर्ट्स का कहना है कि Privatisation होने की वजह से Indian Railway अपने टाइम पर चल सकेगी, अकाउंटेबिलिटी मेंटेन रहेगी और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा मेंटेन हो पाएगी और एक्सीडेंट्स भी कम हो सकते हैं, एक्सीडेंट भी कम हो सकते हैं। तो प्राइवेट सेक्टर के अलावा भी बहुत सारी स्टेप जो है वो इंडियन गवर्नमेंट लगातार उठा रही है। जैसे कि इंडियन गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया था कि वो 2023 तक पूरी तरह से हर एक हर एक स्टेशन का इलेक्ट्रिफिकेशन कर दिया जाएगा, जिसमें से दोस्तों 81% का टारगेट अचीव कर लिया गया है। हालांकि 19% का टारगेट बचा है, लेकिन अभी उसमें एक साल भी बचा है, तो उम्मीद है कि 100% ट्रैक्स, 100% इलेक्ट्रिफिकेशन indian railway का हो जाएगा। हालांकि दोस्तों हमें अगर चाइना और जापान जैसी ट्रेन सुविधाएं लेनी है तो उसमें अभी टाइम लगेगा। ये दोस्तों ये थी एनालिसिस Indian Railways के ऊपर। अगर आपका कोई हालत सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि कौन से ऐसे मेजर रिफॉर्म्स है जो इंडियन गवर्नमेंट करके रेल सेक्टर को और भी अच्छा बना सकती है। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए इस वीडियो को, जिससे लोगों को पता चल सके Indian Railway क्यों loss में चलती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।